नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। सिंहभूम लोकसभा सीट पर चुनाव संपन्न हुए तीन दिन बीत गए हैं, लेकिन चुनावी चर्चाओं का शोर थम नहीं रहा है। चुनावी चर्चा के शोर में राजनीतिक पंडित भी आकलन में विफल हो रहे हैं। अंत में निष्कर्ष यह निकलता है कि कांटे का टक्कर है और चर्चा समाप्त हो जाता है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। कोई भी दल हार का तर्क सुनना नहीं चाहते हैं, लेकिन दोनों दलों के कार्यकर्ताओं को यह अच्छी तरह से मालूम है कि जीत तो किसी एक की ही होगी, लेकिन जीत का जश्न कौन मनाएगा और कौन हार के गम में डूबेगा, यह तो चार जून को होने वाली मतगणना के बाद ही पता चलेगा। लेकिन परिणाम आने तक चर्चाओं का बाजार गर्म रहेगा। चुनावी चर्चा में जो बात छन छन कर आ रही है, उससे यह पता चलता है कि दोनों दलों के प्रत्याशी को अपने अपने प्रभाव क्षेत्र में बेहतर मत प्राप्त हुआ है। सिंहभूम लोकसभा का यह चुनाव मोदी के विकास बनाम जल जंगल जमीन की रक्षा पर हुई है। सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र में मोदी का विकास कितना हुआ है और जल जंगल जमीन की रक्षा किस दल ने किया है, इस पर सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र में हुए मतदान में 10 लाख मत देकर मतदाताओं ने अपना फैसला सुनाया है। पश्चिमी सिंहभूम जिला क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित तेरहवीं ज्ञानचंद जैन अंतर स्कूल क्रिकेट प्रतियोगिता के अंतर्गत गुरुवार को खेले गए दूसरे सुपर डिवीजन मुकाबले में Surajmal Jain DAV public school Chaibasa ने मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय चाईबासा को तीन विकेट से पराजित कर फाइनल में अपना स्थान पक्का कर लिया है।
इस प्रतियोगिता में मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय की टीम अपने सुपर डिवीजन के दोनों मैच हारकर बाहर हो गई। चाईबासा के बिरसा मुंडा क्रिकेट स्टेडियम मैदान पर खेले गए आज के सुपर डिवीजन मैच में toss Surajmal Jain DAV public school Chaibasa के कप्तान ने जीतकर क्षेत्र रक्षण करने का निर्णय लिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय की टीम निर्धारित 20 ओवर में 133 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। इस टीम की ओर से आयुष पन्ना ने 45 रनों की बेहतरीन पारी खेली। अन्य बल्लेबाजों में सालुका जोंको एवं नूर सिंह देवगम ने 19-19 रनों का योगदान दिया। डीएवी पब्लिक स्कूल चाईबासा की ओर से गेंदबाजी करते हुए प्रियांशु कुमार ने 18 रन देकर चार विकेट, अरव कुमार साव ने 22 रन देकर तीन विकेट और हितेश वैद्य ने 15 रन देकर एक विकेट हासिल किया। जवाबी पारी खेलने उतरी Surajmal Jain DAV public school के सलामी बल्लेबाज सोहन मैती एवं कप्तान अभिजीत सेन ने पहले विकेट के लिए 10 ओवर 5 गेंद में पचासी रन बनाकर शानदार शुरुआत की।
परंतु ग्यारहवें ओवर में तीन चौकों की सहायता से 26 रन बनाकर दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से सोहम मैती के रन आउट होते ही पूरी टीम लड़खड़ा गई। एक समय जहां डीएवी का स्कोर बिना कोई विकेट खोए पचासी रन पर था, वहीं 100 के स्कोर पहुंचते पहुंचते उसके छह महत्वपूर्ण खिलाड़ी पवेलियन लौट चुके थे। ऐसा लग रहा था मानो डीएवी चाईबासा के हाथों से ये मैच फिसल जाएगा, परंतु सोहम मैती के साथ पारी की शुरुआत करने आए कप्तान अभिजीत सेन ने एक छोर पर संभलकर बल्लेबाजी करते हुए 10 चौकों की मदद से चौंसठ नाबाद रन बनाकर टीम को जीत दिला दी। मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय की ओर से हर्ष गोप ने 18 रन देकर तीन विकेट हासिल किए, जबकि सूरज भान पांडे एवं आजाद पूर्ति को एक एक विकेट हाथ लगी। मैच समाप्ति के बाद आयोजित पुरस्कार वितरण समारोह में Surajmal Jain DAV public school Chaibasa के कप्तान अभिजीत सेन को उसकी शानदार बल्लेबाजी के लिए मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार सदर थाना प्रभारी तरुण कुमार ने प्रदान किया। शुक्रवार को सुपर डिवीजन के अंतिम मैच में पद्मावती जैन सरस्वती शिशु विद्या मंदिर चाईबासा का मुकाबला Surajmal Jain DAV public school Chaibasa से होगा। आप खेल से जुड़ा सामान खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की क्या जरूरत है, अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन है ना। हम आपको हर आइटम जमशेदपुर से भी कम कीमत पर चाईबासा में उपलब्ध कराते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए तो चिंता ही नहीं करनी है। चाईबासा शहर के सदर बाजार में एफएस टावर और जेएमपी चौक के पास दोनों ही जगहों पर संचालित होता है अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन। तो फिर सोचना क्या है, आइए अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन और अपना पैसा और समय दोनों बचाइए। आप सोने और चांदी का आभूषण खरीदारी करना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। श्याम ज्वेलर्स में आपको सोने और चांदी के लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित मूल्य पर मिलेगा। श्याम ज्वेलर्स में सोने और चांदी के आभूषण की शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी है। तो फिर ज्यादा क्या सोचना है, आज ही आइए श्याम ज्वेलर्स। हमारा पता है सोनारपट्टी सदर बाजार चाईबासा।
द्वितीय अपर सत्र न्यायाधीश की अदालत ने हत्या के दो आरोपी प्रवीर चटर्जी और प्रमाण चटर्जी को आजीवन कारावास और दस हजार रुपए जुर्माना की सजा सुनाई है।
हत्या के दोनों आरोपी प्रवीर चटर्जी और प्रमाण चटर्जी के विरुद्ध चक्रधरपुर थाना में 27 अप्रैल 2018 को भारतीय दंड विधान की धारा चार सौ उनचास, तीन सौ दो, तीन सौ उनासी और 34 के तहत मामला दर्ज किया गया था। दर्ज मामले में बताया गया है कि पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर थाना के भालिया कुदर निवासी प्रवीर और प्रमाण ने मिलकर अमिताभ चटर्जी की गर्दन में चाकू से वार कर हत्या कर दी थी। चक्रधरपुर थाना पुलिस ने मामला दर्ज होने के बाद दोनों आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया था।
अदालत को पर्याप्त साक्ष्य मिलने पर दोनों आरोपी के विरुद्ध सजा सुनाई गई।
बरकंदास टोली अखाड़ा में ज्येष्ठ जतरा त्योहार को लेकर एक बैठक दुर्गा कुजूर की अध्यक्षता में हुई। बैठक में निर्णय लिया गया कि 23 मई को जागरण और 24 मई को ज्येष्ठ जतरा त्योहार मनाया जाएगा।
बैठक में कहा गया कि ज्येष्ठ त्योहार उरांव समाज के सातों अखाड़ा में दिन के 12 बजे से पूर्व पूजा की जाती है। इस मौके पर सभी अखाड़ों में अपने अपने स्तर से सजावट कर नाच गान किया जाता है। साथ ही बरकंदास टोली अखाड़ा में छोटे छोटे बच्चे, बच्चियों, महिला, पुरुष एवं बुजुर्गों के बीच खेलकूद एवं क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। इस बैठक में मुखिया लालू कुजूर ने कहा कि जतरा त्योहार उरांव समाज का सबसे बड़ा त्योहार है और इस त्योहार को हम जीत का प्रतीक मानते हैं। यह ऐतिहासिक त्योहार हमारे वीर योद्धाओं के द्वारा युद्ध में दुश्मनों को पराजित करने की खुशी में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है।
कार की सर्विसिंग या फिर डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो अब जमशेदपुर क्यों जाना, चाईबासा में भी होगा सारा काम, वह भी विश्वसनीयता के साथ। Junction point boss service centre में चार पहिया वाहन से जुड़ा सारा काम होता है, वह भी भरोसे के साथ। Accidental service, denting painting, servicing, wheel alignment, washing, pickup and drop facility, pollution certificate, car accessories, यह सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध है। हमारा पता है चाईबासा टाटा मार्ग, टेकासाई, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ, तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।